हेलो भाई हो मैं पुशकर आज मैं बहुत दिनों बाद बेठा हूं हुंड़ाई वेन्यू में और एक नई समस्या के साथ समस्या भाई यह आ रही है कि अब मैं तो गाड़ी बहुत मतलब टाइम हो गया मैं तो बीच में चंडी गड़ भी चला गया था और थोड़ा बहुत है क्योंकि बोर्ड वागरा खतम हो गए थे लेगिन जब मैं लोट किया तो इसमें बाई एक नई दिक्कत सामने में को देखने हो मिली है वह अभी पापा बताएंगे तो आप जब में को लेने आई ते दिल्ली तो आप इसमें गेस डलवा कर आई थे गया तो इसमें लीके बाई अपने घड़ से करीब 50 किलो मीटर दूर जो इसकी एजेंसी है उदर इसे बाई चेक कराने जा रहे क्योंकि हातरस में तो इसी एजेंसी है कि उदर गेस वगरा सिस्टम इतना आदा हाइफाई नहीं है मतलब सर्वेसिंग वगरा तो इसे थोड़ा दूर लेकर जाते है आप देख सकते हो टेंपरेचर इसका बिरकुल 20 पर चला है लेकिन फिर भी उस हिसाब से हवा नहीं दे रहा है फैन वगरा तो मतलब प्रोपर चला है लेकिन इसका जो कूलिंग है वो कमा रही है इसमें थोड़ी चलते हैं भाई इसे देखाते हैं आज और एक के बाद इसमें नई भाई परिशानी बनती रहती है आपने पहले दिखा था एक बार ये चालू भी नहीं हो रही थी और अब इसका गैस में लीके जा गया है और ऐसी चोटी मोटी जो दिक्कत हैं वो मैं आपको वीडियोस में बताता रहता है तो वो इसके साथ में भाई आती रहत रहती है तो अब चलते हैं फिलाल तो इसे दिखाते हैं फिर मैं आपको बताता हूं कि आगे उंड़ण का क्या रिस्पॉन्स रहता है भाई जिन लोग को नहीं पता तूं कि अभी सुवा के बज़ रहे हैं सुवा आठ आफ अब स्क्रीन में देख सकते हो और अभी हमें हा तो उसे कवर करते हैं डिस्टेंस को उसके बाद में एजनसी पर पहुंचके मैं आपको वीडियो चालू करता हूं फिर आपको दिखाता हूंगे हुंड़े वालों का क्या रिस्पोंस रहता है बाखी यहां बाई एक चीज़ और बता दू है आपको कि यह जो अपनी गाड़ है ब्लू कलर में डीजल के अंदर ही मेरे पास गाड़ी है जो कि मैंने साड़े तेरा लाक की ओन रोड ली थी 2022 में जब भी लॉंच होई थी आज की डेट में आप इसके प्राइस वागरा देख सकते हो अब तो थोड़े बहुत बढ़ चुके हैं लेकिन उस समय पर जब भ बहुत निकाल दी है क्योंकि पची कुछी थी इसमें ज्यादा ज्यादा माउट में थी नहीं इसमें कैस तो भी निकाल दी है हम पहुंच के हैं भाई वक्शॉप और देखते हैं अंदर चलके क्या स्टेटास है अभी तो वैसे साथ कुला भी नहीं है शूरू तो भाई इ पहला वाला जिस पर हम गए थे हो था उनका शोरूम यह इदर पांच किलो मेटर दूर पर है इनकी सर्वे सेंटर तो इस पर भाई अपनी हुंड़े भी नहीं लगा दिया आप सामने साथ देख सकते हो और हमसे बाद में भाई दो गाडियां लग गए हैं देखे रहो कितन जलते हैं जल्दी से भाई करवाते हैं इसे सही तो फिर देखते हैं क्या हुता है यार हुंडे की सर्वेस है ना काफी स्लोग चलती है आज की डेट में मतलब हम आयते करीब 9 बचपन पर गाड़ी लगाई है शोरूम मतलब एजैंसी पूरी तरह खुली भी नहीं थी जब स हमने जिसके आप एलवील देख रहे हो यहां पर लगीती अपनी कार तो उसके बाद से अब भाई आप देख सकते हो अभी का अगर मैं आपको करेंट टाइम बता हूं तो भाई बारा बच चुके हैं और बहुत सारी गाड़ियों आप तो लाइन में लग चुके लेकिन दो इसके लिए होगी शायद यही सीन है भाई देखते हैं अभी इतर क्या चलना पीछे तो बहुत अपने को तो सिर्फ एसी कराना भाई उसके लिए के जो रही है कि इसकी पतानी कहां से तो भाई यह सर्विस सेंटर है इसके अंदर यार वीडियो बनाना तो मना था तो मैं इ जादा मैंने दिखा निचाता था कि में व्लॉग गळा करना वरना वरना है लोक टूप देते हों फिर गाड़ी और बलेक लिस्ट करते हैं तो इस चक्र में बाई ब्लॉग वेरा बना भाई रहों पर आप सामनी साट देख सकते हो अपनी गाड़ी लग चुकी है और इस सम नहीं बच गए थे भाई हम सुबह 10 बजे आये थे और टाइम आप देख सकते थे धाई बच चुका था उसके बाद है नमबर आया था लेकिन अब ये भाई आप देखो नई वेन्यू खुलते हुए मतलब दर तो बहुत होता भाई मतलब थोड़ी सी लीकेज के लिए पूरा हमारी खुली थी आप ये क्लिप में देख सकते हुए हमारी गाड़ी बे ऐसी खुली थी पूरा भाई कौंसुल खोल देता है आगे से उसके बाद में फिर करते हैं इसे अंदर इसका कोईल वगरा निकालते हैं और वो ही रिप्लेस कराता बस सिर्फ एक कोईल के चक्कर में एक मीटर लगा जाता तो यह काइल का पूरा ओगरा लेते रहा उसके पूरा टेंप्रेचर भी तेख्राइब लेकिन हवा काफी बाई चिल्ड आ रही मतलब पांच मिनेट हाथ ऐसे रखतो ना तो हाथ ऐसे सुन पड़ जा रहा है हवा तो काफी चिल्ड दे रहा है और यह अभी नीचे से ही पूरा कुला बड़ा है बाई मतलब हाद है पहले तो इसका इसी ना ठड़ा नी कर रहा था अब इतना ठंडा कर रहा है कि बाई फोन मैंने थोड़े देर मतलब 5 मिनेट आजेशी पर रख दिया और अब फोन लेक्ड कर रहा है पता नहीं क्यों जादी चिल्ड हो गया क्या फोन वैसे ठंड से तो ले बाइब कहने का और हमारी गाड़ी का एकदम अब चक हो चुका है बहुत चिल दवा दे रहा है लेकिन नोने एक काम खराब कर दिया यार हमारा मतलब जो वह था ना इसका और वह खराब कर दिया यार इन लोगों मतलब वोनट में अंदर दोया होगा पानी से तो हौन में पानी बढ़ गया तो अब उसकी वैसे हौन बज नहीं रहा बजा के दिखाना एक बार बिल्कुल भी नहीं बज रहा है तो अब इसे और सही कराना पड़ेगा भी तो इनका टाइम हो गया था साड़े छे बजेगा त तो भाई हुन्डे वेन्यू अब देखो हम में वीडियो कंक्ल्यूड कर देता हूं हुन्डे की सर्विस में रियालिटी आपको बताता हूं कि क्या सीन हुगा था आज मरला हम सुबा गए एजनसी के खुलने से भी पांत-दस मिनिट पहली गए लेकिन फिर भी हमें आठव नमबर मिला उसके बाद मैं भाई हम पहुंचे थे करीब पहुने 10 बजे और हमारा नमबर आया गाड़ी का करीब 2 बजे दो बजे भाई गाड़ी लगा के उसने हमें फ्री कर दिया भाई पहुने 6 तक और मैंने आपको बताया कि भाई इसमें कोईल आगिरा डेमिज ती ज तो फिर वो गया पानी बारने के लिए पानी ऐसा मार गिलाएगी देखो अब इसका हो रहनी नी बज़ रहा है मैं कितना दवार हूँ यह बज़ी नी रहा है तो यार यह दिक्कत और करती उंड़ी ने मतलब मूर सा खराब कर दिया अब भाई देखते हैं अब ऐसा था हम तो गंटा वचाता लेकिन फिर भी कह दी कि अब तो वक्षब बंद होने वाली आप कुछ नहीं कर सकते अब आप हात्रस ले जाओ हात्रस में फोन कर दूंगा वहां पर करवा ले ना अब आप कल पड़सों में तो भाई यह सी उन रहा यार आज का मतलब हुंड़ी ना कभी भ बेशती आपको की बिर्कुली सेटिसफाइड करके बेशती अंटिल एंड अनलेस आप अगर कोई डिलिवरी ने लेते तो डिलिवरी जिस दिन लोग इना भाई उस दिन तो एकदम ऐसे प्यार से खुस करके भेजेगी कि जैसे पूछो मत लेकिन अब वो यह आज हम सर्वि आए पूरा नमबर वगएरा सब लगवाया गाड़ी का और उसके भी बात भाई साड़े च्छे वजे जब वो एजेंसी बंद होने वाली थी तब निकले मतलब च्छे वजे तो उसने मनाई कर दिया कि अब होन में कुछ नहीं हो सकता तो बंद होने वाली और साड़े लेकिन देखो एसी जो ठीक कराया था ना एसी प्रोपर भाई वक्त कर रहा है अगली चीज यह भाई की सर्विस यार देखो थोड़ी सी स्तुदार नहीं चाहिए उन लिटरली मतलब ऐसा है ना बहुत कंजूसी सी करते हैं हर चीज में आप उनका वो देखो ना जैसे जहा सुमझ सिर्फ जो वरकर देना उनके ऊपर जो पंखा लग रहा था सिर्फ वो ही चला था अंदर रेस्ट रूम में भाई कोई भी पंखा फेन वगरा कुछ भी नहीं चला था तो यार थोड़ा बहुत है ना मतलब सुदारना चाहिए और कंजूसी नहीं करनी चाहिए इतनी बस मैं तो यही कहना चाहूँगा और एसी तो ठीक कर दिया लेकिन एक परेसानी और बढ़ा दी है चलो भाई करवाएंगे इसे भी सही और यही थी भाई यो वीडियो कैसे लगी आपको वीडियो करने आके जरूर बताना और एक चीज़ और बताना भाई आपे भी अगर ह उंड़े की काड़ी है तो उसमें क्या एसी की कोईल की दिक्कत आ रही क्योंकि मैं जब वहां करवाने के आना तो पहले से बाई साथ आठ गाड़ियां लाइन में लगी हुए थी और सबकी सेम दिक्कत थी कि एसी में दिक्कत है कूलिंग नहीं दे रहा या फिर गैस ली के जोरी है या कोईल में दिक्कत है ऐसी दिक्कत है आ रही थी सबकी तो आप भी भाई बताना अगर आपके पास उंड़े की काड़ी है तो यह इसी का क्या आपका रिस्पोंस रह रहा है तो यहीं थी भाई यो वीडियो कैसे लगी वीडियो एक बारी करण में जाके जरूर बताना बागी वीडियो दो एक लिए आपका धन्यवाद थेंक्यू सूमा